Hello everyone, this is Seema and I welcome you all in Civil Academy YouTube channel. बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का civil academy के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। तो चलिए, हमने अपना UPPCS 2022 target UPPCS 2022 UP GK start किया था एंड अब आज से जो हम स्टार्ट मेनली करेंगे, एक तो मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से UPPCS का जो प्री है वो हो चुका है। अब मेंस में हमारे किस हिसाब से क्वेश्चंस आते हैं, अगर आपने मेंस के पेपर देखे हों, जिन लोगों का भी प्रीलिम्स क्वालिफाई हो रहा है उन लोगों ने मेंस का पेपर डेफिनेटली देखा होगा प्रीवियस ईयर। उसमें यूपी के बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, जैसे सपोज आर्ट एंड कल्चर को लेकर के, यूपी की ज्योग्राफी को लेकर के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं and sometimes it is very difficult for us to answer these questions, हम उनको आंसर नहीं कर पाते। तो from that point of view I came up with this new series और इसी में ही हम डिस्कस करेंगे। एंड टुडे मैं आपके साथ में डिस्कस करूंगी एंशिएंट हिस्ट्री वाला पोर्शन, यानी यूपी की एंशिएंट हिस्ट्री, उत्तर प्रदेश का प्राचीन इतिहास को लेकर के कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट साइट्स हैं और कौन-कौन सी आपकी क्या फीचर्स हैं इस साइट के, इन सारी बातों को हम इसमें डिस्कस करेंगे। मैं कोशिश करूंगी कि वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ा ना हो, मुश्किल से 10 मिनट में या 15 मिनट में आपका ये वीडियो कंप्लीट हो और इसीलिए छोटे-छोटे टुकड़ों में हम इसको डिस्कस करेंगे। After the end of the session, यानी जब भैया हमारा सेशन ख़त्म होगा उसके बाद हम एक तो क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे जो कि मेंस में पूछे गए हैं आपके प्रीवियस ईयर, उनको डिस्कस करेंगे एंड इस पूरे टॉपिक से रिलेटेड जो भी प्री में क्वेश्चन पूछे गए हैं हम उसको भी डिस्कस करेंगे। तो यही हमारा जो है कंटिन्यूस रहेगी ये सीरीज़ और आज मैं आप लोगों के साथ में इसमें बात करूंगी एंशिएंट हिस्ट्री के बारे में, ठीक है। You know this is presented by me, I am the Seema, I am Seema Agarwal, right. चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करें अगर हिस्ट्री ऑफ उत्तर प्रदेश की, तो यूपी का इतिहास उतना ही पुराना है जितना कि ह्यूमन सिविलाइजेशन यानी भारतीय सभ्यता या मानवीय सभ्यता जितनी पुरानी है उतना ही पुराना इन यूपी की जो हिस्ट्री है, यूपी का जो इतिहास है, हमें वो भी उतना ही पुराना देखने को मिलता है। अगर हम इस जोन की बात करें, जो यूपी का इलाका है, उत्तर प्रदेश का जो इलाका है, अगर मैं इस जोन की बात करती हूँ तो that area lies in the Gangetic plain. We all know कि ये एरिया कहाँ पे पड़ता है, तो that area is situated in the Gangetic plain. That is why in the ancient time और प्राचीन काल में इसे मिडिल कंट्री भी कहते थे या फिर इसे मध्य देश के नाम से भी जाना जाता था। तो that area is situated in the Gangetic plain और the centre of the country, that is why it is called as middle country and the Madhya Desh area also. इसका सिविलाइजेशन या ये आपकी सभ्यता उत्तर प्रदेश की उतनी ही पुरानी है जितना पुरानी मानवीय सभ्यता है। ऐसा मैं इसलिए कह रही हूँ because बहुत सारी एंशिएंट हिस्ट्री की जो साइट्स हैं, अभी आगे डिस्कशन में मैं आपको बताऊंगी a number of ancient history की साइट्स जो हमें देखने को मिलती हैं वो हमें उत्तर प्रदेश में देखने को मिलती हैं। इसीलिए हम ऐसा कह सकते हैं कि Uttar Pradesh का इतिहास उतना ही पुराना है या उत्तर प्रदेश का सिविलाइजेशन, उत्तर प्रदेश की सभ्यता उतनी ही पुरानी है जितनी भारत की सभ्यता है या आपका ह्यूमन सिविलाइजेशन है। अगर हम रीसेंट एक्सकेवेशंस की बात करें जो अभी हाल ही में खुदाई हुई है, डिफरेंट डिफरेंट एरियाज़ में खुदाई होती रहती हैं। आप लोगों को पता होगा कि ये Meerut के आसपास जो आपका इलाका पड़ता है बिनोली, वहाँ पर इंडस वैली सिविलाइजेशन का एक्सकेवेशन हुआ है। बेलन घाटी, वहाँ पर आपको पैलियोलिथिक एज या स्टोन एज के जो आपके आ, मतलब साइट्स हैं वो वहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं। तो यानी रीसेंट एक्सकेवेशन हमें ये रिवील कराते हैं, हमें ये फील कराते हैं कि from the cultural point of view, from the architectural point of view, from the archaeological point of view, the Uttar Pradesh area is very important for us. यानी अगर आप भारत की पूरी सभ्यता को, भारत के पूरे कल्चर को, भारत की आर्कियोलॉजी को, भारत के प्राचीन इतिहास को जानना चाहते हैं तो उत्तर प्रदेश का इतिहास जाने बिना आप यहाँ के इतिहास को नहीं जान सकते। ठीक, तो चलिए इसी बात से हम शुरुआत करेंगे हिस्ट्री ऑफ उत्तर प्रदेश की। अगर मैं डिवाइड करूँ ह्यूमन सिविलाइजेशन को, अगर मुझे कहा जाए कि आप ह्यूमन सिविलाइजेशन का डिवीजन करिए तो I can divide whole human civilization. Human civilization से यहाँ पे मतलब है कि भारत की मानव की जो सभ्यता है उसका विकास कैसे हुआ, किन किन स्टेजेस से गुजर करके मानव की सभ्यता इतनी विकसित हुई है। अगर मैं इस पूरे सिविलाइजेशन को, इस पूरे टाइम पीरियड को डिवाइड करूं अपनी स्टडी को अच्छा करने के लिए, then I can divide this whole civilization into two parts. I can divide this civilization into two ages. One is your stone age, another one is your the metal age. एक मेजर डिफरेंस मुझे सिविलाइजेशन में नज़र आया, मुझे सभ्यता में नज़र आया जब मैंने ह्यूमन सिविलाइजेशन के इवोल्यूशन को पढ़ना स्टार्ट किया। एक मेजर डिफरेंस ये था कि एक समय ऐसा था जब पूरा ह्यूमन सिविलाइजेशन, पूरी मानवीय सभ्यता पत्थर का इस्तेमाल कर रही है, अपनी सभ्यता उनकी स्टोन पर डिपेंड करती है, चाहे उनके खाने से रिलेटेड हो, चाहे उनके घर बनाने से रिलेटेड हो, चाहे उनके हंटिंग, चाहे उनकी सेफ्टी से रिलेटेड हो। Each and every place is occupied by the stone. पत्थर से उनकी हर सभ्यता या पत्थर से उनके जीवन का हर काम जो है वो हो रहा था। That is why I call that age as the stone age. Now the next age जो मैं एक अच्छा खासा ट्रांसफॉर्मेशन देखती हूँ, that is the metal age. जब ह्यूमन ने धातु का इस्तेमाल करना स्टार्ट किया और पत्थर की जगह अब धीरे धीरे धातु ने ले ली थी, that civilization I can classified as the metal age. So अगर ह्यूमन सिविलाइजेशन को हम डिवाइड करना चाहें तो we can divide it into two parts. One is the stone age, जो हम जिसे पत्थर का युग कहते हैं या जिसे हम स्टोन एज कह सकते हैं, and next one is the metal age जिसे हम धात्विक युग या धातु का युग कह सकते हैं। तो पूरे ह्यूमन सिविलाइजेशन को मैं इन दो में डिवाइड कर सकती हूँ। अब अगेन हम देखेंगे कि how I can divide the ancient history, ancient Indian history. देखिए बिल्कुल बेसिक से चल रहे हैं, द इम्पॉर्टेंट इज इसलिए why we are going from the basics of Uttar Pradesh history से हम ऐसा मैं बेसिक से फाउंडेशन क्यों लिख रही हूँ या क्यों ले रही हूँ, because now I am preparing you for the mains examination. मैं आपको मेंस के लिए तैयार कर रही हूँ। मेंस के questions you can easily answer the main question, इसीलिए मेरा पर्सपेक्टिव वो है कि मैं आपको डिटेल में उसको समझाते हुए चलूँ। ठीक, तो सबसे पहले हमने देखा कि उत्तर प्रदेश ह्यूमन सिविलाइजेशन की जब हम बात करते हैं तो यूपी का सिविलाइजेशन उतना ही पुराना है जितना मानवीय सभ्यता पुरानी है। उसके पीछे कारण ये है because UP was in the Gangetic plains, Gangetic region में मिलता था, मध्य देश कहा जाता था, तो वहाँ पर सिविलाइजेशन बहुत पहले आया। देन अगर हम सिविलाइजेशन को स्टडी करना चाहते हैं, if I wanted to study the human civilization then I can classify the whole evolution of the human civilization into two parts. One is the stone age and another one is the metal age. Because मुझे एक बहुत बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन देखने को मिलता है कि पहले इंसान अपनी हर ज़रूरत को पूरा करने के लिए he was dependent on the stone and later on वो सिर्फ और सिर्फ मेटल पे डिपेंडेंट होने लगा अपनी हर ज़रूरत को पूरा करने के लिए। और इसीलिए मुझे सिविलाइजेशन में एक ग्रेट, एक ह्यूज ट्रांसफॉर्मेशन देखने के लिए मिलता है। Now I can also divide ancient Indian history, यानी जो प्राचीन भारत का इतिहास है उसे मैं और तीन भागों में डिवाइड कर सकती हूँ। I can divide it into three ages, तीन युगों में और विभाजित किया जा सकता है। सबसे पहला pre historic period, another one is the proto historic period and third one is the historic period. ठीक, प्री हिस्टोरिक पीरियड की अगर मैं बात करती हूँ तो this is the period of history, यानी प्राचीन भारत का इतिहास वह इतिहास है जिसके बारे में हमें सिर्फ और सिर्फ एक्सकेवेशन से पता चला है, यानी जिससे हमें सिर्फ खुदाई से ही पता चला है। No little in, uh, written information is uh, get about this period, यानी उस पीरियड के बारे में हमारे पास कुछ भी लिखित साक्ष्य नहीं है। हम सिर्फ और सिर्फ जो आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस हैं, जो एक्सकेवेशन से हमें मिला है, पत्थर हो सकता है, बर्तन हो सकते हैं, हम उन्हीं पर ही डिपेंड करते हैं। That age of history I can call it as pre historic period. And ये पीरियड आपका है जब से ह्यूमंस का ओरिजिन हुआ तब से लेकर के 3000 बीसी तक। और इसमें बेसिकली स्टोन एज यानी जो आपका आ, पत्थर वाला युग है या पाषाण काल है वो इसमें शामिल होता है, right. I can also classify the ancient Indian history into the proto-historical period that includes between the 3000 BC से लेकर के 600 BC तक। इसमें वो आता है, यानी ये वो समय है जिसके बारे में हमें रिटन इंफॉर्मेशन पता है बट हमने उसको बहुत अच्छे से अभी पढ़ा नहीं है, हम उसको पढ़ नहीं पाए हैं। Generally that period includes your Indus Valley civilization, but some of the historian also included the Vedic age in it, क्योंकि वेद भी अभी कहीं ना कहीं इतने हमारे कम पड़े गए हैं, बहुत अच्छे से हमने उनको नहीं पढ़ा है अभी भी, but generally it includes the Indus Valley civilization. So ancient Indian history को अगर मैं divide करती हूँ तो I can also divide that ancient Indian history into three parts. One is your prehistoric period, another one is your proto-historic period, and third one is your historical period. In the prehistoric period, the information I have, जो भी information मेरे पास में है, this is from the excavation. Excavation से मुझे जो भी चीज़ें मिली हैं उसी से मेरे पास में है। I have no written information about this period, and that includes your origin of human से लेकर के 3000 BC तक का टाइम, एंड इसका एग्जाम्पल है आपका stone age. Now if I talk about the proto historical period, तो इसमें आपके वो समय आता है जहाँ पर हमारे पास रिटन इंफॉर्मेशन है but it is not readable. अभी तक हमने उसे डेसिफर नहीं कर पाया है, हमने अभी तक उसे पढ़ा नहीं है। That period is called as proto historical period and it includes, और example of this is Indus Valley civilization, and time period about is 3000 BC से लेकर के 600 BC. Now the later comes the historical period after 600 BC से अब तक, और जो मौर्य के आने तक का समय है उस समय को हम बोलते हैं historical period. The reason is कि उसके लिए हमारे पास रिटन इंफॉर्मेशन भी है, हमने पढ़ भी ली है, एंड साथ ही साथ हमें एक्सकेवेशन से भी उसके सोर्सेस मिले हैं। So on that basis I have classified the ancient Indian history into three periods, pre historic, protohistoric and historic period. चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट बात करते हैं प्री हिस्टोरिकल पीरियड की। प्री हिस्टोरिकल पीरियड की मैं बात करूं तो स्टोन एज इसके अंदर आता है, and I again classify that into three. फिर से मैं इसे तीन एराज में डिवाइड कर सकती हूँ। On the basis of evolution, धीरे धीरे करके जैसे जैसे विकास हो रहा था उसके आधार पर मैं इसे तीन क्लासेस में डिवाइड कर सकती हूँ। One is the Palaeolithic age, पूरा पाषाण काल, द मेसोलिथिक एज, मध्य पाषाण काल, and third one is the Neolithic age, that is नव पाषाण काल।
इनमें स्टोन एज ही है, पाषाण यानी पत्थर का ही इस्तेमाल कर रहे हैं ह्यूमंस, बट धीरे धीरे करके विकास इनमें आ रहा है। यानी पैलियोलिथिक एज बहुत पुरानी है, मीजोलिथिक एज में कुछ इवोल्यूशन हुआ है, देन नियोलिथिक एज में थोड़ा और इवोल्यूशन, थोड़ा और सिविलाइजेशन में डेवलप्ड, हमें डेवलपमेंट देखने के लिए मिलता है। तो pre historical period is the period जिसके बारे में एक्सकेवेशन से सारी इंफॉर्मेशन मिली है, no written document is there. Then I can classify this into again three, the Paleolithic age, the Mesolithic age and the Neolithic age, right? Now discuss करते हैं प्री हिस्टोरिक पीरियड के या पैलियोलिथिक एज के ही कुछ फीचर्स के बारे में। इसे ओल्ड स्टोन एज भी बोलते हैं या पुरा पाषाण काल भी बोलते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर इमेज में इस तरीके से जो ह्यूमंस थे उनका रहना, उनका खाना और सारी चीज़ें थीं। खाना बदोश टाइप जो उनका जीवन था उस पर वो लोग रहते थे। तो if I talk about the major features of the Paleolithic age, then human beings were totally savage of nature या सेवेज बाय नेचर। पूरी तरीके से प्रकृति पर निर्भर थे, आइसोलेशन में रहते थे, अकेले रहते थे। Mostly lived along the bank of rivers और ड्वेल्ट इन केव्स, या तो नदी के किनारे रहते थे या फिर गुफाओं में रहते थे। गैदर्ड फूड बाय हंटिंग, कैसे अपना खाना कैसे प्राप्त करते थे, तो शिकार वगैरह करके प्राप्त करते थे। इनकी मेन साइट अगर उत्तर प्रदेश में बात की जाएगी तो दैट इज बेलन घाटी और वेलन वैली, या बेलन घाटी और Belan valley is the most important Paleolithic sites in Uttar Pradesh. बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। That is why as I said in the starting कि ह्यूमन सिविलाइजेशन जितना पुराना है उतना ही पुराना उत्तर प्रदेश का सिविलाइजेशन भी है। यानी अगर आप ह्यूमन सिविलाइजेशन को स्टडी करना चाहते हैं तो यूपी का सिविलाइजेशन स्टडी किए बिना या उसके इवोल्यूशन को स्टडी किए बिना आप नहीं पता लगा सकते कि what was the human civilization, क्योंकि प्लेयोलिथिक एज जो कि स्टार्टिंग है वहीं से ही हमारे पास एविडेंसेस मिलने शुरू हो जाते हैं in Uttar Pradesh. And the example is Belan valley और बेलन घाटी। ये क्या करते थे, वेपन्स की तरह या टूल्स की तरह स्टोन्स को यूज़ करते थे। So these were some features of Paleolithic age जो आपकी प्री हिस्टोरिक पीरियड में आता है, यानी स्टोन एज में आता है। Now let us see the location of Belan valley, because अगर आपको कोई क्वेश्चन आता है तो आई विल सजेस्ट कि मेंस में आप हल्का सा मैप जरूर बना करके आए बेलन वैली का। If it is possible for you then try to draw the map in your answer, it will give you extra marks, कुछ अच्छे मार्क्स आप फैच कर पाएंगे मेंस के अंदर। So I am sharing this location in the of the Belan valley here. अगर हम बात करें, ये रही कैमूर रेंजेस।
कैमूर रेंजेस के ऊपर जस्ट यहाँ पर बेलन रिवर बह रही है आपकी, और यहीं पर पड़ेगी आपकी बेलन घाटी। हल्का सा भी बना करके अगर आएंगे ये वाला इलाका तो भी आपका चलेगा। बेलन वैली यही वह इलाका है जहाँ पर हमें पेलियोलिथिक एज के आपके एविडेंसेस या एक्सकेवेशन करने पर हमें पेलियोलिथिक एज के जो आपके आर्कियोलॉजी साइट्स हैं वो यहाँ पर हमें देखने को मिलती हैं। ठीक, चलिए आज इतना ही रखूंगी, बहुत ज़्यादा नहीं बताऊंगी, धीरे धीरे करके हम चलेंगे, अभी हमारे पास बहुत टाइम है। नेक्स्ट लेक्चर जो कल होगा उसमें I will discuss about the Belan valley, basically what are the features of Belan valley. And remember after the discussion, जब हमारा एंशिएंट हिस्ट्री पूरा कंप्लीट हो जाएगा, I will discuss one questions with you और वन और टू क्वेश्चंस विथ यू जो आपके मेंस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, and you have to answer these questions, right? So if you like this session और लाइक दिस वीडियो देन प्लीज़, uh, आप लाइक करें, शेयर भी करें अपने फ्रेंड्स के साथ में, एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। As this is the new initiative for UPPCS mains examination, आपका यूपी स्पेशल यहीं से पूरा तैयार हो जाएगा जो भी मेंस के हिसाब से पूछा जाता है। ठीक, तो चलिए stay tune with civil academy. Thank you so much, have a nice day.